हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं हूं sandeep kumar और आप देख रहे हैं sandeep kumar fitness। दोस्तों आजकल अच्छे biceps हर कोई चाहता है, बट biceps बनाना इतना आसान भी नहीं है मेरे भाई, और हर भाई जिम में नहीं जा सकते। तो आज की हमारी वीडियो होगी घर पर रहते हुए अच्छे biceps कैसे बना सकते हो। इस वीडियो में डिटेल से कुछ ऐसी एक्सरसाइज बताऊंगा जो आप अगर घर पे करते हो तो बढ़िया biceps बना सकते हो। हो सकता है किसी भाई की प्रॉब्लम हो, किसी वजह से वो जिम में नहीं जा सकता हो, तो आज उसकी ये दिक्कत भी खत्म हो जाएगी और घर पर रहते हुए बढ़िया biceps बना सकते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहला तो भाई कॉमन एक्सरसाइज है, लगभग सारे भाई ने बेरा होगा। ईंट के साथ अगर आप पे कोई वेट नहीं है ना, डंबल डुम्बल नहीं है घर में, तो एक ईंट के साथ एक एक्सरसाइज लगा सको और ईंट के साथ लगाओ, और यह कोशिश करो कि एक ईंट के साथ पहला एक हाथ की लगा लो, ठीक है। जैसे एक हाथ के जितने मैक्सिमम रेपिटेशन अपने पर गए, आप वेट कम ले रहे हैं तो अपने ना रेपिटेशन काउंट नहीं करने, जितने ज़्यादा लगाओ उतने जगह लगाओ। भाई दस बारह वाला कोई चक्कर नहीं है, पंद्रह बीस जितने भी लागे लगाओ और फिर दूसरे हाथ पर जाओ। इस तरह बहुत बढ़िया पंप मिलेगा। और अगर दोनों हाथों में एक एक करके, जैसे सिंगल सिंगल करके लगाना चाहो, जैसे एक दो ऐसे करके लगाना चाहो तो ऐसे भी लगा लो, लेकिन उससे ज़्यादा बढ़िया बेनिफिट इसका मिलेगा। पहला एक हाथ की लगाओ, पूरा पंप मिलेगा, उसके बाद दूसरे हाथ की लगाने कितना ज़बरदस्त पंप आएगा भाई, ठीक है। एक तो यह कॉमन एक्सरसाइज है, लगभग सारे भाई ने पता है भाई इसके बारे में, ठीक है। अब आपने दूसरी एक्सरसाइज, दूसरी एक्सरसाइज हो भाई हैमर कर्ल, जैसे आप ये करते हैं, वहाँ डंबल हुआ है, ईंट के साथ ही अपना ने करनी है। इसमें जैसे पहले अपने ने ग्रिप ये ले रखी थी, ये वहाँ पे ग्रिप इसकी ऐसे ले लेंगे ईंट की, और फिर अपना ये इस तरह से चलेगा, ठीक है। साइड से अगर आप देखोगे तो ये चलेगा, ये आपके biceps की जो लॉन्ग हेड है ना उसको बनाएगा, biceps आपका चौड़ा दिखेगा, ऐसे चौड़ा चौड़ा biceps दिखेगा भाई। और जो ये एक्सरसाइज हो भाई, ये ज़्यादातर आपके पीक के ऊपर काम करे, ठीक है। ये हो गई अपनी दो एक्सरसाइज ईंट के साथ अलग अलग वेरिएशन में, ठीक है। ये दो एक्सरसाइज तो लगभग सारे भाई ने पता भी है, कॉमन एक्सरसाइज हो गया और भाई कर भी लिया घर पे। उसके बाद अभी तीसरी एक्सरसाइज अपनी जो होती है कंसंट्रेशन कर्ल, जिम में लगाओ वहाँ पे डंबल अपना पे है नहीं तो अपना लगानी है भाई इस चीज़ के साथ। आप किसी कुर्सी पे बैठ कर भी ला इसका, लेकिन अगर आप कुर्सी पे नहीं लगाना चाहो तो यहाँ से हाथ ऐसे टिका लो और ये चीज़ चलेगी भाई, ठीक है। ये, ये, ये पोजीशन रहेगी कंसंट्रेशन कर्ल। आपकी जो biceps की पीक है और जो ये biceps की गोली से उठे नहीं, यह चीज़ इसका ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव एक्सरसाइज है भाई। तो इ-, इस सिंगल ईंट के साथ में आपने तीन एक्सरसाइज अपनी होगी। उसके बाद अब अपनी चौथी एक्सरसाइज, चौथी एक्सरसाइज आपने करनी है, जैसे आप पुशअप लगाओ ना, पुशअप की अपनी वेरिएशन या हुआ है, इसमें थोड़ा सा अपने चेंज करने, ये अपने ना हाथ ये रखने हैं, ठीक है। और उसमें ये चीज़ करनी है कि बिल्कुल स्लो स्लो में नीचे आना है, ये ज़्यादा तेज़ से नहीं चलना, बिल्कुल बिल्कुल स्लो में। जितना स्लो में आप नीचे आवेंगे नहीं उतना ही ज़्यादा प्रेशर आपके biceps पर पड़ेगा, और जब आप ग-, जल्दी जल्दी चलेंगे नहीं उतना ही ज़्यादा प्रेशर आपके फिर शोल्डर पर होगा, आधा प्रेशर आपके biceps पर होगा। इसलिए आपने फील करना है चीज़ को भाई, जब भी आप नीचे की तरफ जाओ ना पूरा स्लो biceps पे मतलब पूरा इफेक्ट लेके चलना है, और जितना नीचे तक जा सको उतना नीचे जाना है, यह चीज़ नोट करनी है। और इसके भी मैक्सिमम रेपिटेशन, जितनी एक्सरसाइज है नहीं मैक्सिमम रेपिटेशन लगाओ, क्योंकि वेट अपने पास ज़्यादा है नहीं तो मैक्सिमम रेपिटेशन लेकर पे चल लेंगे। तो ये होगी भाई अपनी तीसरी, चौथी एक्सरसाइज। इसके बाद है भाई अपनी पांचवी एक्सरसाइज, वो होगी ऐसे, वो ऐसे लगेगी भाई, इसमें शोल्डर इन्वॉल्व नहीं होगा, शोल्डर को एक जगह फिक्स कर लियो और बिल्कुल ये ऐसे लगेगी, ग्रिप ना ऐसे भी पकड़ सको और जो आपके लिए सूटेबल ग्रिप हो वो पकड़ो। इसमें बेनिफिट आपकी फोर आर्म को मिलेगा। आपने दिख रहा होगा, देखो ये एक्सरसाइज अगर आप ऐसे लगा रहे हैं तो फोर आर्म को ऊपर कितना ज़बरदस्त पंप आवे। फोर आर्म प्लस आपके biceps की चौड़ाई खातर भाई बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है। या ग्रिप ले लो चाहे या ग्रिप ले लो, वो आपको ऊपर डिपेंड करे कि आप कौन सी ग्रिप लोगे, जो आपके लिए सूटेबल हो वो रखो। लेकिन इसमें ध्यान रखना है शोल्डर की पावर इन्वॉल्व नहीं करनी, करनी भाई न्यू करे जाएंगे तो वह चीज़ नहीं करनी भाई। ये, ये चीज़ एक जगह रोक कर biceps के साथ आराम से करो। अगर ईंट ज़्यादा भारी लग गया थोड़ा छोटी ईंट ले लो, आधा टुकड़ा ले लो, कोई जरूरी नहीं अपना ना भाई बड़ी ईंट लेनी, जितना अपना पे सूटेबल हो नहीं, अपनी फॉर्मेशन के ऊपर ध्यान देना अपना ने, क्योंकि अपना पे वेट कम है तो फॉर्मेशन के ऊपर ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर ज़्यादा हैवी वेट लावा तो उसमें फॉर्मेशन थोड़ी बहुत इधर उधर हो जाए, कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि हैवी वेट में फॉर्मेशन थोड़ी बहुत ही बिगड़ जाएगा ना। लेकिन लाइट वेट में अगर आप फॉर्मेशन सही बना के चल रहे ना तो बढ़िया अपना उसका बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद अब अगली एक्सरसाइज, वो एक्सरसाइज होगी अपनी इस तरह से, ये थोड़ा सा अपना हाथ पीछे लेना और इस तरह से चलेगी मूवमेंट, और यहाँ थोड़ा सा पीछे लेकर फिर ये चीज़ ऊपर आएगी, कुछ देर के लिए होल्ड करना है, कुछ सेकंड के लिए लो, गिन ले करो तीन या चार सेकंड मन में, जैसे ये ऊपर ऐसे रोकी, एक दो तीन चार, फिर नीचे चले। स्लो में ऐसे नहीं करनी है, कदे न्यू करे जाओ गलत है, बिल्कुल स्लो में ऐसे पहले ऊपर ये थोड़ा सा लेकर आओ, फिर ये, ठीक है। और एक बार टच करके देखिए बिल्कुल पत्थर बन जाएगा biceps, इतनी ज़बरदस्त एक्सरसाइज है। तो यह एक्सरसाइज भी करनी है भाई, बहुत ज़बरदस्त एक्सरसाइज है आपके biceps को पंप देने खातर, ठीक है। उसके बाद भाई आप ये जैसे बारबल कर लगावा, वहाँ तो रोड हो, अगर अपने पास रोड नहीं है तो वेट रख लो, जितना भी आप वेट रखो, ईंट के साथ अगर लगानी है तो ईंट के साथ वेट रख कर लगा लो ऐसे, ठीक है। और अगर भाई कोई चीज़ ऐसी हो, अगर जैसे रॉड टाइप कोई चीज़ हो उसके साथ लगा लो, या फिर पानी की बाल्टी भर क्या बाल्टी के साथ भी लग जाएगी। लेकिन अगर आप क्लोज ग्रिप में लगाना चाहो नहीं तो ईंट रख ले, दो तीन ईंट, दो चार ईंट जो भी रखनी है वहाँ रख ले इसके ऊपर, और फिर अपना जितना वेट अपना पर लगा उस हिसाब से लगानी है। इनमें कोशिश करें करो मैक्सिमम रेपिटेशन ले, क्योंकि रेपिटेशन ज़्यादा मायने रखा है इस चीज़ में। जितना रेपिटेशन ज़्यादा रखोगे वेट अपने पास कम है, रेपिटेशन और फॉर्मेशन ज़्यादा मायने रखा है भाई। अपना जितनी भी ज़्यादा बढ़िया फॉर्मेशन और रेपिटेशन होगी ना उतना ही बढ़िया पंप आओगा इसमें। क्योंकि जिम में तो यार हैवी वेट भी लगा लें यहाँ पे, और भी कई तरह के वेरिएशन मिल जाए, मशीन अलग अलग तरह की, लेकिन यहाँ अपने पास ना तो इतनी मशीनें हैं ना कोई वेरिएशन है, और हैवी वेट भी नहीं है, तो अपना तो सिर्फ इंटा का काम चलाना है। तो इंटा के भाई अगर एक्सरसाइज लगानी है तो आप रेपिटेशन और फॉर्मेशन के ऊपर ज़्यादा फोकस रखना है, ठीक है। ये एक्सरसाइज आपने क्लोज ग्रिप में ये कर सको। इसमें और भी बढ़िया बेनिफिट देने के लिए और क्लोज कर लो, ये मतलब यहाँ पकड़ने की बजाय ये बिल्कुल यहाँ से ऐसे पकड़ लो और हाथ बिल्कुल सीधे रखो। घणे भाई न्यू पकड़ लिया, न्यू में कोई फ़ायदा नहीं है इसका, ऐसे क्लोज रखा है और थोड़े से हाथ आगे ऐसे, ऐसे करके ये चलने दो। ये इस तरह से थोड़े से हाथ न्यू भी नहीं करनी, कई जगह न्यू करे जाएंगे ना, इस तरह थोड़ा सा ऐसे हाथ आगे करके और पूरा ये, ये बेनिफिट लो इसका, ठीक है। एक ये एक्सरसाइज होगी आपकी biceps की। दूसरी अपनी देखा आपने जिम में अगर कोई भाई गया हो रस्से के साथ लगाएगा, ये, ये एक्सरसाइज लगती है रस्से के साथ नीचे से, तो वो भी ऐसे लग जाएगी। दो या तो आप एक ईंट ले लो इसके साथ लगाओ, अगर वजन कम लग गया तो दो ईंट जोड़ ले इकट्ठी और उसके साथ में लाओ, ठीक है। ये अपने रस्से की तरह काम करेगी। अगर आप जिम में रस्सा लगाएगा ना, जो भाई जिम में गया उसने बेरा होगा रस्सा या एक्सरसाइज किस तरह करेगा ना, तो ये एक्सरसाइज भी लग जाएगी। तो ये सात आठ एक्सरसाइज है यार, घर पर आप करते रहो तो तीन या चार एक्सरसाइज ले लो एक टाइम में, ठीक है। आज सात आठ एक्सरसाइज अगर एक दिन करोगे बहुत ज़्यादा हो जाए, क्योंकि मसल बहुत छोटा हुआ अपना और biceps का मसल बहुत छोटा है, तो उसके ऊपर इतना लोड गिरने की जरूरत भी नहीं है। चार या पांच एक्सरसाइज बहुत हो जाए। उसके बाद अगले दिन अगर मान ले एक दिन गैप देगा और उससे अगले दिन अपना चार एक्सरसाइज दोबारा दूसरी एक्सरसाइज कर लो जो मैंने मतलब बताई है। अच्छा, जो अपना जो ये साइज़ होगा ना आर्म का, टोटल आर्म का साइज़ है, आप सिर्फ biceps नहीं काउंट नहीं कर सकते। इसमें जो आर्म टोटल एरिया है ना, इसमें ट्राइसेप्स का एरिया ज़्यादा होता है और biceps का एरिया कम हुआ है। इसलिए जब आप अगर सोचा नहीं भाई biceps माप के देखा कितने इंची है, तो अगर अपना ट्राइसेप्स है भी है नहीं, तब आपका टोटल एरिया पूरा मतलब जो आर्म का एरिया है वह भी दिखाएगा। और सोलह सत्रह अठारह इंच का जो भी जिसका कहे ना biceps आ रहा है, वो सिर्फ ट्राइसेप्स की वजह से ज़्यादा आता है, क्योंकि ट्राइसेप्स का एरिया ज़्यादा है अपने आर्म के एरिया में, तो इसलिए ट्राइसेप्स पे ज़्यादा फोकस रखना है। और अगली जो अपनी वीडियो होगी वो होगी ट्राइसेप्स की एक्सरसाइज के बारे में, घर पर रहते हुए सिर्फ एक ईंट वगैरह से या जो भी घर के छोटे मोटे इक्विपमेंट है उन आप अपने ट्राइसेप्स कैसे डेवलप कर सकते हैं उसके बारे में अपनी एक्सरसाइज नई वीडियो होगी। तो आज की वीडियो में बस आप biceps के बारे में बात करनी थी। और जिस भाई ने वीडियो पसंद आई हो तो भाई वीडियो ने लाइक कर दियो, शेयर कर दियो और चैनल ने जरूर सब्सक्राइब कर दियो। मिलेंगे जल्दी एक नई वीडियो के साथ में। धन्यवाद दोस्तों।